भारी संख्या में आज इस चुनावी सभा में उपस्तेद बढ़का गां और हजारी बाग सदर बिधानसवा चेत्र के मारे प्रत्यासियों के समर्थन में अपना अस्रिवात प्रदान करने के लिए पस्तेद बेनों और भाईयों अभी यहां पर हजारी बाग के मानने सांसद मनीश जैस्वाल जी कुछ बातें कह रहे थे मुझे लगता है कि यहां राम नौमी का जलोस यहां निकले सम्भौता इसी बात का इंतजार रहा होगा मैं तो अयोध्या से प्रभु राम की पावन धरा से ही आपके बीच में आया हूँ जो लोग कहते थे कि अयोध्या में राम मंदिर नहीं बन पाएगा आज वे देख रहे हैं अयोध्या में राम मंदिर भी बन गया है और प्रभु राम लला अपने भव्य मंदिर में बिराजवान भी हो गये हैं सिराम जनभूई पर भगवान राम का मंदिर बने राम भक्त पांच सो वर्सों से इसका अंतजार कर रहे थे इसके लिए संगर्स कर रहे थे लाखों की संख्या में राम भक्तों ने अपना बलतान भी दिया बैरियर बनने का काम कौन कर रहे थे यही कॉंग्रेस यही आरजेडी यही चारखंड मुक्ति मोर्चा यही लोग थे जो राम मंदिर के निर्मान के मार्ग में बादक थे और जैसे ही देश की जनता जनारदन निर्णे दे करके दुनिया के सबसे लोग प्रिय राजनेता मोदी जी को देश की कमान सोपी मोदी जी के आवहान पर उत्तरब्रदेश वासियों ने भारती जनता पार्टी की सरकार बनाई मात्र दो वर्स में पांसो वर्सों की समस्या का समाधान हो गया है और यही कहने के लिए मैं आया हो यह पत्थर बाज पहले कस्मीर में भी थे याद करना आज पत्थर बाज सब राम नाम सत्य है की यात्रा में जा चुके हैं यह पत्थर बाज पहले भी थे और 2017 के पहले यह यूपी में भी थे इनके आका उत्तर ब्रदेश को लूटते थे कोई खनन माफिया के रूप में कोई भू माफिया के रूप में कोई पसू माफिया के रूप में कोई बन माफिया के रूप में कोई संगठत अपराद में लिप्त माफिया के रूप में उत्तरप्रदेश की जनता को लूटते थे उत्तरप्रदेश के संसादों में लूट मचाते थे और बेन और भाईयों उसके बदले इन पत्थर बाजों को पाल पोस करके पर वो और त्यवहारों में बिग्न और बाधा डालते थे आज आप देखते होंगे दित्ते दुरदान तो माफिया यूपी के थे या तो यूपी छोड़ चुके हैं या फिर जहन्नुम की यात्रा में भी जा चुके हैं अरे अन्याई और अत्याचार को जन्नत कहां से मिलेगा उसको तो जहन्नुम की ही यात्रा उसके लिए होनी है और यह कार्य बकाइदा वहां पर कि हुआ है और आज उसी का पेड़ना में है अत्तरप्रदेश सुरक्सित है अत्तरप्रदेश में परव और त्यवहरों पर कोई बिग्न वादा नहीं होती है आपके यहाँ पे सप्रभारी के रूप में राजसवा के सांसत डॉक्टर लक्षमी कांद बाजपेईजी जिस मेरट से है उसी मेरट में गाजियाबाद से मेरट होते वे हरद्वार के लिए कावड यात्रा निकलती है चार करोड कावड यात्री निकलते हैं सत्रा के पहले यात्रा नहीं निकालनी दी जाती थी और आज हैली कप्टर से पुस्व वर्सा होती है ताकत का एसास कराईए और ताकत का एसास कराएंगे जो यह पत्थर बाज है सडकों पे आपके लिए ज़ाड़ लगा करके रास्ता साप करते वे दिखाई देंगे यह बजरंगी पता का हर घर में पहराईवी दिखाई देगी और उस ताकत का एसास कराने के लिए ही यह चनाव आपके पास है बंटिये मत जातियों में बंटिये मत जातियों में यह जाती के नाम पर बांटने वाले लोग वही है जो लोग आपके नाम पर आपको जाती के नाम पर बांटेंगे छेत्र के नाम पर बांटेंगे भासा के नाम पर बांटेंगे और जब आपके उपर संकट आएगा ये कोई आपके सामने नहीं खड़ा होगा कोई भी आपके साथ खड़ा नहीं होगा यही कॉंग्रेस करती आई है लगातार 1947 से यही कॉंग्रेस ने देश को जख्म दिये यही आरजेडी ने बिहार में जख्म दिये और यही जारखंड मुक्ति मोर्चा इस जारखंड के साथ कर रही है बेनर भाईयों अभी तो हाल यह है और जिस प्रकार की गुस्पैट यह लोग करवा रहे हैं बैंगला देशी गुस्पैटियों का जिस प्रकार की गुस्पैट इन लोगों ने रोहों गिया का जारखंड के अंदर कराना प्रारंब किया है अगर ड्रेमो ग्रेफी चेंज शी प्रकार की होगी आज लोग यात्रा रोक रहे हैं बैन और भाईयों आने वाले समय में घरों के अंदर घंटी और संख भी नहीं बजाने देंगे और इसलिए आउ सकता है आप से कहने के लिए आए हैं बाज़ अप्पा को लाईए एक रहिए और नेक रहिए मैं तो बारबार कहता हूँ देश का इत्यास गवा है इस देश का इत्यास गवा है जब भी जाती के नाम पर छेत्र के नाम पर भासा के नाम पर बंटे है तो निर्ममता से कटे भी है हम बार बार इस बात को कहते हैं जाती के नाम पर मत बंटिए ये बाटने वाले लोग देश के साथ धोका दे रहे हैं इनको देश इनके से इंडे का हिस्सा नहीं आए भारत सुरक्षित हो भारत संब्रिद हो हर चेरे पर खुसाली आए हर नौजवान के हाथ को कारे हो हर किसान सम्मान के साथ अपना जीवन यापन करे हर बेटी और हर बहन स्वाबलंबन का जीवन जीए हर किसान के खेत में फसले लहलाती भी दिखाई दे उसके चेरे पर भी खुसाली हो और ब्यापारी सुरक्षित हो यहाँ इन बांटने वाले तत्तों का इन बांटने वाले लोगों का इन बांटने वाले रास्मितिक दलों के जेंड़ का हिस्सा नहीं है यह वह हर कार यह करेंगे जो भारत के बिरोधी होंगे उनको प्रस्रे देंगे गुस्नैटियों को प्रस्रे देंगे अराजक्ता को बढ़ावा देंगे हिंदों को जाती के नाम पर छेत्र के नाम पर भासा के नाम पर बांटेंगे परो और त्यावारों में बिग्न और बादा डालेंगे और चनाओ के समय आपको फिर जाती के नाम पर बहकाने का प्रियास भी करेंगे बैन और भाईयों यह समय बठने का नहीं है यह समय तो देश के बारे में प्रधान मंत्री मोधी जी की सोच के अनसार कारे करने का समय है आप मुझे बताओं मैं पूछाना चाहता हूँ कॉंग्रेश, आर जेडी, झारघंड मुख्तिमोर्ता से मैं पूछाना चाहता हूँ कांग्रेस को देश के अंदर लंबे समय तक इंडी कड़बंदन को लंबे समय तक देश के अंदर अकेले कांग्रेस को सासन करने का उसर मिला था उत्तर प्रदेश में भी मिला था क्यों नहीं इन्हों ने आयोध्या में राम मंदिर के निर्मान का मार्ग प्रसस्त कर दिया क्यों नहीं किया कारण है इनके जेंडे में आयोध्या नहीं था हिंदों की आस्ता नहीं थी इनके एजेंडे में हिंदों की सुरक्सा नहीं थी इनके जिन्डे में कहीं भी एक बेटी सुरक्सित हो एक बहन सुरक्सित हो एक ब्यापारी सुरक्सित हो इनके समय में जब भी कॉंग्रेस का सासन रहा है चाहे वा दिल्ली में रहा हो और चाहे इंडी गड़बंदन का जारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार आपके जारखंड में हो किसान आत्मत्या कर रहा है नौजवान प्लैन कर रहा है माफिया हर एक जगे हावी हो गया है बेटी और बहन सुरक्षित नहीं है कई वे बांगला देशी गुस्पेट हो रहा है कई रोहंग्या का गुस्पेट हो रहा है और दुसास की प्राकास्ता तब दिखती है जब पर्व और त्यवार आते हैं और उनके द्वारा उस पर पत्थराओ किये जाते हैं जगजनी मा भगती दुर्गा की यात्रा पर पत्थरा होता है रामनों में के जलूस पर पत्थरा होता है बैन और वाईयों सत्रा के पहले यूपी में भी होता था आज यूपी तो ना कर्फियू ना जंगा यूपी में अब सब जंगा है क्योंकि डवल इंजन की सरकार है और उसी डवल इंजन सरकार के लिए आपका आवान करने के लिए मैं आया हूँ और आज मुझे बहुत अच्छा लगा लोग सभाद चुनाओ के समय मुझे हजारी बाग मैं मनिस जी के लिए आना था और उस समय मेरा कारेक्रम लगभग बन भी गया था अचानक टेक्निकल फार्ड के नाते जहाज हमारा खराब हो गया नहीं आप आए फिर मैंने मेसेज भीजा था एक वीडियो रिकॉर्डिंग भी भेजी थे और आज मुझे बहुत अच्छा लगा कि मुझे यहाँ पर उनके द्वारा समर्थित परतियासियों के समर्थन में बिधान सभा के चुनाओं के बहाने ही यहाँ पर बाचपई जिल्ले के आ गए बैन और भाईयो भारती जनता पार्टी आज मोदी जी के नित्रत्व में कितना अच्छा काम कर रही है जहाँ जहाँ भाच्पा की सरकार है गरीब के लिए, किसान के लिए, नौजवान के लिए, महलाओं के लिए भी योजनाए है इंफ्रास्ट्रक्चर के भी बड़े-बड़े कारे हो रहे है और बिरासत और विकास के भी अद्बुत कारे हो रहे है आपने देखा होगा, कितना अच्छा कारी हर एक छेतुर में आप सोचिए, दुनिया करोना के सामने पस्तती मोदी जी फिरी में देश वास्यों को बचाने के लिए फिरी में टेस्ट, फिरी में उपचार, फिरी में वैक्सीन और करोना काल खंड से लेकर के अब ताग देश के अंदर 80 करोड लोगों को फिरी मेरासन की सुवधा का लाब मोदी जी दे रहे हैं ये मोदी जी दे रहे है आप सोचो ये कॉंग्रेस, आरजेडी और जारखंड मुक्ति मोर्चा तो गरीबों का अन्हजम कर जाते है और मोदी जी 80 करोड लोगों को फिरी मेरासन दे रहे है प्रधान मंत्री आवास योचना देश के अंदर 4 करोड गरीबों को अब तक उपलब्द कराय जा चुका है और मोदी जी ने का है जारखंड के अंदर सरकार बनाने दीजे एक बार भाजपा की सरकार आने दीजे 21 लाग गरीबों को अकेले जारखंड के अंदर एक एक आवास प्रधान मंत्री आवास उपलब्द कराया जाएगा